हेलो मेंबर्स, अब देखो यहाँ पे डिस्कस करने वाला है सर आज मार्केट में क्या हुआ और कल क्या हो सकता है, ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल की स्ट्रेटेजी क्या रह सकती है। तो देखो ये सभी चीजें डिस्कस करेंगे एंड आज कुछ न्यूज़ कम है तो पार्ट टू में ज्यादातर आप लोगों की क्वेरीज लेंगे, विकास लाइफ, राउट मोबाइल वगैरह वगैरह आपकी क्वेरीज लेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब देखो सबसे पहला पॉइंट, आज मार्केट में फॉल एक्सपेक्टेड था, ऊपर के लेवल से आया भी था लेकिन नीचे वापस रिकवरी हो गई। एंड देखो दो दिन से निफ्टी पॉज कैंडल बना रहा है, यहाँ पे भी पॉज था, सोचा कि फॉल करेगा, यहाँ पे भी पॉज था लेकिन फॉल करता हुआ नहीं दिखाई दिया है। अब फाइनल रेजिस्टेंस है ये वाला जो मैंने आपको वीकली एनालिसिस में बताया था, सत्रह सात सौ पचास के आसपास, वो एक रेजिस्टेंस है। अब यहां से निफ्टी का फॉल आना जरूर चाहिए, ठीक है। तो देखो dow jones पॉजिटिव है, इसकी वजह से एक्सजीएस निफ्टी हमारा थोड़ा लिटिल बिट गैप अप है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा थोड़ा वेट एंड वॉच कीजिएगा। कल आ, कल शायद एक बड़ी रेड कैंडल बन सकती है, ठीक है, based on the profit booking. तो परसों हम लोग एस टी शायद में भी कर सकते हैं अगर बॉटम के लेवल पे क्लोजिंग दी तो। समझ पा रहे हो? देखो शॉर्ट में बताना चाहूंगा, आप ये समझो, मान लो गैप अप ओपन हो गया या स्टेबल ओपन हो गया, ये जो लेवल है आप ये समझो कि अप्रोक्सीमेटली सत्रह सात सौ, सत्रह छह सौ नब्बे वाला, अगर ये सत्रह छह सौ नब्बे ब्रेक करता है तो सत्रह छह सौ पचास तक आ सकता है। तो हम लोग ये लेवल का वेट करेंगे, अगर सत्रह छह सौ नब्बे, ठीक है, सेवनटीन थाउजेंड सिक्स नाइनटी अगर ब्रेक तो हम लोग शॉर्ट करेंगे, seventeen seventeen thousand six fifty हमारा टारगेट हो सकते हैं, फर्स्ट टारगेट, ठीक है। स्टॉप लॉस होना चाहिए, ये आज का जो क्लोजिंग है seven seventeen thousand seven twenty six, वो हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए, लेकिन लेवल का वेट करना। अगर सर ऊपर चला जाए वन शॉट में, मान लो ये हाई क्रॉस कर दे सत्रह सात सौ पचास का, तो क्या खरीदारी करे? कर सकते हैं। अगर मान लो यहाँ पे ओपन हुआ, लेवल टूटा है वन शॉट में बड़ी कैंडल में मॉर्निंग में, तो खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी कम रखना। सत्रह सात सौ अस्सी टारगेट मैक्सिमम हो सकते थर्टी पॉइंट्स के, मैं ज्यादा अभी बड़े नहीं दूंगा थर्टी पॉइंट्स के, क्योंकि रेजिस्टेंस है, ठीक है, लेकिन क्वांटिटी कम। अगर गैप डाउन ओपन हो गया तो हम लोग खरीदने का सोचेंगे, क्योंकि कंटिन्यूअसली खरीदारी है। तो अगर गैप डाउन ओपन हुआ, सत्रह छह सौ पच्चीस का सपोर्ट है, ठीक है, अगर सत्रह छह सौ पच्चीस पे आता है, सत्रह पाँच सौ नब्बे का स्टॉप लॉस लेके खरीदारी करेंगे एंड सत्रह सात सौ तक की अप्रोक्सीमेटली वापस टारगेट आ सकते हैं।
ठीक है, तो ये हो जाती है मेंबर कल की स्ट्रेटेजी। बैंक निफ्टी, अब देखो बैंक निफ्टी भी रेजिस्टेंस के नजदीक आ चुका है, वो है 41,600, यानी कि यहां से 300 पॉइंट ऊपर। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे, बैंक निफ्टी में भी मोमेंटम अच्छी खासी है, स्टेबल ओपन होता है तो हम लोग क्वांटिटी कम रख के ट्रेड करेंगे। अगर हाई ब्रेक होता है तो मान लो चार ये लेवल टूटता है आज का 41,410 अप्रोक्सीमेटली, अगर लेवल टूटता है तो 41,500 एंड 41,550, इकतालीस हज़ार पाँच सौ पचास मैक्सिमम टारगेट कल के लिए हो सकते हैं। ठीक है, सेम चीज़ है, आज का हाई अगर क्रॉस हुआ, लेकिन मैं फोकस कर रहा हूं शॉर्ट पे, तो 41,200 के आसपास अगर ब्रेक होता है तो 41,100 एंड 41,000 तक आ सकता है, यानी कि 41,000 तक आ सकता है बैंक निफ्टी। ठीक है, 41,200 ब्रेक करता है तो यहां तक आ सकते हैं। तो हम लोग शॉर्ट करेंगे, लेवल टूटने पे वेट कर लेना, जैसे ही टूटे हम लोग शॉर्ट करेंगे। सिंपल स्ट्रेटेजी थी, कोई रॉकेट साइंस नहीं। जिनको नहीं समझ में आ रहा वीडियो रिवाइंड कीजिएगा। अब फटाफट बात करते हैं यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक्स। अब देखो मैंने आपको आयरन कॉरिडोर स्ट्रेटेजी बताई है ना, ठीक है, बातचीत जो की है वो मैं डेफिनेटली बताऊंगा, थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग मेरा हो रहा है, ठीक है, पर्सनल वर्क्स की वजह से, लेकिन जैसे ही हो जाता है मैं प्रॉपर बताने की कोशिश करूंगा आपको। ओके, सो टेंशन मत लीजिएगा, बहुत सिंपल स्ट्रेटेजी, कोई रॉकेट साइंस नहीं है वैसे भी। देखो नवीन फ्लोरिन ने रेंज ब्रेक की है कल के इंट्राडे के लिए, एंड, uh, ये भी एमएससीडी क्रॉस ओवर है, आरएसआई क्रॉस ओवर है, तो लेवल टूटने पर हम लोग खरीदारी करेंगे। डबल फोर नाइन जीरो ब्रेक करते ही स्टॉक में एक से डेढ़ परसेंट की मोमेंटम आ सकती है, इसको फोकस कीजिएगा। सेकेंड स्टॉक है Bajaj ऑटो। अब देखो Bajaj ऑटो पिछले छह सात दिन से कंटिन्यूसली ऊपर है। अगर लेवल टूटा फोर्टी वन थाउजेंड, हम आप फोर थाउजेंड वन हंड्रेड एटी फोर, तो हम लोग ट्रेड करेंगे, बाय करेंगे, क्वांटिटी कम रखेगा क्योंकि वर्टिकल मूव है एंड एक परसेंट का टारगेट मैक्सिमम आपका होना चाहिए। Bajaj ऑटो स्लो स्टॉक है, इसकी वजह से एक परसेंट के टारगेट, ठीक है, लेकिन लेवल टूटने का वेट कीजिएगा आज का हाई। तीसरा स्टॉक है Indus tower. अब देखो Indus tower में कंटिन्यूसली सेलिंग है, देखो selling pause selling pause and selling, ये फ्रेश ब्रेकडाउन है। 138 के नीचे शॉर्ट करेंगे, 137, 136 आपके टारगेट हो सकते हैं, तो इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पे रखिएगा। एंड आखिरी स्टॉक हो चुका है पॉलीकैब। पॉलीकैब को भी फोकस कीजिएगा, ये स्टॉक्स में मोमेंटम अच्छी है, पॉज कैंडल बनाने के बाद जो ट्रेंड पकड़ा है वो पॉजिटिव है, इसमें क्वांटिटी कम रखिएगा, ठीक है। अ, जैसे ही 3055 ब्रेक करता है स्टॉक 3070, 3090 तक जा सकता है, इसको फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पे रखिएगा, बंदा मोमेंटम कर सकता है। ओके, तो कल के लिए चार इंट्राडे स्टॉक है, शायद आपको किसी ना किसी में प्रॉफिट मिलने के चांसेस है।
डन। होप मैं बस आज का वीडियो समझ में होगा। एंड देखो आज अदानी ग्रुप का एक और वीडियो रखा है, वो भी एक बार देख लीजिएगा, शायद आपके काम आ सकता है। रिपोर्ट क्या है अदानी ग्रुप में वगैरह वगैरह, वो सभी चीज़ें अपडेट की है। एंड टेलीग्राम में नहीं है, जाके जुड़ेगा, सर्च करना है my stock market funda Telegram channel के अंदर। एंड uh, देखो आपको अगर Demat अकाउंट ओपन करना है आपके फैमिली मेंबर्स के, तो हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं एंड हमारा व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, और या फिर 900 की मेंबरशिप ले सकते हैं। लेकिन देखो व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आपको हमारी लिंक से ही Demat अकाउंट ओपन करना होगा अगर आप इंटरेस्टेड रखते हैं तो। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।